आपका dictation स्टार्ट होगा अब। स्टार्ट। महोदय, हम देख रहे हैं कि पहले के मुकाबले में कहीं अधिक संवैधानिक अधिकारों से प्रयुक्त सुप्रीम कोर्ट ने अब तक कई प्रशासनिक काम अपने ज़िम्मे ले लिए हैं। यह बड़ी प्रसन्नता की बात है, लेकिन सबसे चिंताजनक बात तो यह है कि मुझे न्यायिक नियुक्ति प्रणाली में विश्वसनीयता का अत्यधिक अभाव दिखाई पड़ रहा है। मसलन तमिलनाडु कोर्ट के न्यायाधीश ने यह जानते हुए भी उनकी पदोन्नति को मंज़ूरी दे दी, जबकि अदालत दो मामलों में उन्हें दोषी ठहरा चुकी है। इस तरह न्यायपालिका ने दोहरे मानदंड अपनाने के आरोपों को निमंत्रण दे दिया है। वैसे भी न्यायिक दायित्व निभाने वालों की ईमानदारी का पता लगाने के लिए मुख्य न्यायाधीश के पास कोई उपाय नहीं है। जब नियुक्ति की ज़िम्मेदारी कार्यपालिका की थी, तब खुफ़िया मशीनरी से सारे उम्मीदवारों की पृष्ठभूमि की खोज कर ली जाती थी। अब यह मानदंड नहीं रहा। न्यायपालिका अपनी ताकत बढ़ा रही है तो कार्यपालिका और विधायिका की कीमत पर, और इस क्रम में यह संवैधानिक जाँच परख और संतुलन की बेहतर व्यवस्था को क्षति पहुँचा रही है। भ्रष्टाचार के लगातार उभर रहे मामले ने इस मुद्दे पर होने वाली राजनीतिक पहल को रोक कर रख दिया है। न्यायिक सक्रियता को लेकर संसद का विशेष सत्र बुलाने या उस पर लगाम लगाने के लिए संविधान में संशोधन की सारी कोशिश नाकाम रही है।
ताज़ा प्रस्ताव एक ऐसे संविधान में संशोधन का है जिसके द्वारा नेताओं को भ्रष्टाचार निरोधक कानून के दायरे से बाहर ले आने की बात है। यह एक संवैधानिक संतुलन बहाल करने की जगह शायद नेताओं को बचाने का प्रयास लगता है। जब तक नेता लोग खुद को बचाए रखने की कोशिश में जुटे रहेंगे, तब तक न्यायपालिका ज़्यादा ताकतवर होती जाएगी। नब्बे के दशक में विधायिका अंदरूनी कलह से त्रस्त रही तो कार्यपालिका कमज़ोर पड़ती दिख रही है। इन स्थितियों ने न्यायपालिका को जिहादी की भूमिका अख्तियार कर लेने का रास्ता साफ़ कर दिया है कि अब न्यायालय के फैसलों पर पिट रही तालियों के बीच उसके सर्वशक्तिमान बन जाने के खतरे को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। कानून से ऊपर रहना न्यायपालिका के लिए बड़ा आसान है। इसके लिए उसे कानून की व्याख्या अपने मकसद से करने भर की ज़रूरत है।